हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छे, स्वस्थ और मस्त होंगे और आप सबकी बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी बेहतरीन चल रही होगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो हम पढ़ेंगे बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों डिस्कस करेंगे। जैसा कि दोस्तों, आप सबका जो एग्जाम 15 मार्च को है उसमें पूछे जाने की पूरी उम्मीद है। और दोस्तों, इस वीडियो में हम गणित, रीजनिंग, विज्ञान, करंट अफेयर, जीके, हिंदी, इन सभी विषयों को जो है सम्मिलित किए हैं। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, गतिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है? गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है दोस्तों, के बराबर होता है एक बटा दो एम वी स्क्वायर होता है। एम क्या है दोस्तों? द्रव्यमान है, और वी क्या है? वेग है। के क्या है दोस्तों? गतिज ऊर्जा है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक खींचे हुए धनुष से तीर छोड़ते समय धनुष की स्थिति ऊर्जा किसमें बदल जाती है? तो दोस्तों, गतिज ऊर्जा में बदल जाती है। अगला प्रश्न है, न्यूटन के गति के नियमों का प्रकाशन वर्ष कब हुआ था? तो दोस्तों, न्यूटन के गति के नियमों का प्रकाशन जो है सोलह सौ सत्तासी में हुआ था। अगला प्रश्न है, द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को क्या कहते हैं? तो दोस्तों, द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को बल कहा जाता है। बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणते त्वरण होता है। अगला प्रश्न है, जब बंदूक से गोली छोड़ी जाती है तो बंदूक विपरीत दिशा में धक्का लगाती है, यह न्यूटन के किस नियम पर आधारित है? तो दोस्तों, यह न्यूटन के गति के तृतीय नियम पर आधारित है। और दोस्तों, न्यूटन के गति के तृतीय नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, न्यूटन के गति के प्रथम नियम को और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, न्यूटन के गति के प्रथम नियम को जड़त्व के नियम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न यहाँ पे है ये दोस्तों कि यदि 10 न्यूटन और 5 न्यूटन के दो बल एक वस्तु पर एक ही दिशा में लगाए जाते हैं तो वस्तु पर जो है कार्य करने वाला कुल बल कितना होगा? कैसे लगाएंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे पहला बल दिया है कितना, 10 न्यूटन, और दूसरा बल दिया है कितना दोस्तों, 5 न्यूटन। यहाँ पे बल जो है एक ही दिशा में लगाया जा रहा है, इसलिए थीटा का मान क्या होगा दोस्तों, 0 अंश होगा। तो कुल बल निकालने के लिए दोस्तों सूत्र लगाएंगे, एफ बराबर करड़ी में एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two into cos theta होता है। तो दोस्तों, इन तीनों का मान जो है हम इन सूत्र में रखते हैं। तो दोस्तों रखेंगे तो यहाँ पे कॉस थीटा, थीटा का मान जीरो रख देंगे तो कॉस जीरो अंश का मान कितना होता है, एक होता है। सॉल्व करेंगे दोस्तों कितना आएगा, 225, और 225 का वर्गमूल कितना होता है, 15। तो कुल बल कितना होगा दोस्तों, 15 न्यूटन का। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का जो जड़त्व होता है वो किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों, किसी वस्तु का जड़त्व जो है उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है, एक किलोवाट घंटा में कितने जूल होते हैं? एक किलोवाट घंटा में तीन दशमलव छह गुणे दस घाते छह जूल होता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, 14 किलोग्राम द्रव्यमान और 28 मीटर पर सेकंड के वेग से चलने वाले पिंड का संवेग बताइए। तो दोस्तों संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणते वेग होता है। द्रव्यमान कितना दिया है 14, वेग कितना दिया है 28 मीटर पर सेकंड। दोनों का दोस्तों गुणा कर देंगे, कितना आ जाएगा तीन सौ बानवे किलोग्राम मीटर पर सेकंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संवेग किसे कहते हैं? तो दोस्तों द्रव्यमान और वेग का गुणनफल जो है वो संवेग कहलाता है। संवेग क्या है? एक प्रकार की सदिश राशि है और संवेग का जो मात्रक होता है दोस्तों वो किलोग्राम मीटर पर सेकंड होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, लट्टू को घुमाना किस प्रकार का उदाहरण होता है? तो दोस्तों लट्टू को घुमाना जो है वो केंद्राभिमुख बल का उदाहरण होता है, जिसे दोस्तों अभिकेंद्री बल भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, यदि एक साधारण लोलक या पेंडुलम की लंबाई बढ़ा दिया जाता है तो इसका आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो दोस्तों इसका आवर्तकाल क्या होगा? बढ़ जाएगा। और दोस्तों आवर्तकाल निकालने के लिए सूत्र लगता है टी बराबर होता है दो पाई कड़ी में एल अपान जी होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्रहों की गति के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? ग्रहों की गति के नियमों का प्रतिपादन केपलर ने किया था। अगला प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो दोस्तों न्यूटन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड में किन्हीं दो निकायों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों ब्रह्मांड में किन्हीं दो निकायों के बीच गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है, पहला उनके बीच की दूरी पर निर्भर करता है, दूसरा है उनके द्रव्यमानों के गुणनफल पर निर्भर करता है, तीसरा है गुरुत्वीय स्थिरांक पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस रंग की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है? तो दोस्तों बैगनी रंग का जो तरंगदैर्ध्य होता है वो सबसे कम होता है और दोस्तों लाल रंग का जो तरंगदैर्ध्य होता है वो सबसे ज्यादा होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, तरंग की चाल जिसे वी से व्यक्त करते हैं, आवृत्ति एन तथा तरंगदैर्ध्य लेमडा में क्या संबंध होता है? तो दोस्तों हम जानते हैं वी बराबर क्या होता है, एन लेमडा होता है, वी बराबर एन लेमडा होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना कब किया गया था? उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। भाषाई आधार पर सबसे पहले किस राज्य का गठन हुआ था? आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया था? तो दोस्तों 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया था। अगला प्रश्न है, हिंदी की आदि जननी कौन सी है? तो दोस्तों हिंदी की आदि जननी संस्कृति है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो दोस्तों राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम क्या है? तो दोस्तों हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम है पाली, पाली के बाद दोस्तों प्राकृत, प्राकृत के बाद अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद हिंदी। अगला प्रश्न दोस्तों, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। अगला प्रश्न है, वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतस्थ व्यंजन किसे कहते हैं? अंतस्थ व्यंजन दोस्तों किसे कहा जाता है? य, र, ल, व को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं और ये दोस्तों कुल चार होते हैं। अगला प्रश्न है, ऊष्म व्यंजन किसे कहते हैं? ऊष्म व्यंजन किसे कहा जाता है दोस्तों? स, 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 ह को ऊष्म व्यंजन कहा जाता है और ये भी चार प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? संयुक्त व्यंजन दोस्तों चार होते हैं। कौन कौन से? छ, त्र, ज्ञ और स्र। अब देख लेते हैं दोस्तों, छ जो है किससे मिलकर बना होता है? छ जो है दोस्तों आधा क और धन स से मिलकर बना होता है। त्र जो है दोस्तों आधा त धन र से मिलकर बना होता है। ज्ञ जो है दोस्तों आधा ज और ईय से मिलकर बना होता है। अगला है स्र जो है दोस्तों किससे मिलकर बना होता है? स धन र से मिलकर बना होता है। ये सब जो है दोस्तों एग्जाम में पूछता है कि छ जो है किससे मिलकर बना होता है, त्र किससे मिलकर बना होता है, ज्ञ किससे मिलकर बना होता है और स्र किससे मिलकर बना होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है किस रंग के लिए? लाल रंग के लिए। अगला प्रश्न है, प्रिज्म द्वारा विचलन अधिकतम किस रंग का होता है? तो दोस्तों प्रिज्म द्वारा विचलन जो है वो बैंगनी रंग का सबसे ज्यादा होता है। अगला प्रश्न है, मिनमाटा रोग जो है किसके द्वारा पानी के प्रदूषण से फैलता है? तो दोस्तों मिनमाटा रोग जो है वो पारा या मरकरी के द्वारा जो है फैलता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सौर सेल जो होता है, सौर सेल प्रायः सिलिकॉन तथा गैलियम जैसे अर्धचालकों से बनाए जाते हैं। सौर सेल किससे बनाए जाते हैं दोस्तों? सिलिकॉन तथा गैलियम जैसे अर्धचालकों से बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, जल के सतह पर मच्छरों के लार्वा का तैरना किसके कारण होता है? जल के सतह पर मच्छरों के लार्वा का तैरना पृष्ठ तनाव के कारण ही होता है। अगला प्रश्न है, लालटेन या लैंप, लैंप की बत्ती में, लालटेन या लैंप की बत्ती में केशिकात्व के कारण ही तेल जो है वह ऊपर चढ़ता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? भाग 20 में। अगला प्रश्न है, मूल कर्तव्यों का वर्णन किसमें है? मूल कर्तव्यों का वर्णन जो है भाग चार के क में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नागरिकता का उल्लेख किसमें है? नागरिकता का उल्लेख भाग दो में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संघीय कार्यपालिका की व्याख्या जो है का वर्णन किसमें है दोस्तों? संघीय कार्यपालिका की व्याख्या का वर्णन भाग पाँच में है। अगला प्रश्न है, नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किस भाग में है? नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख भाग चार में है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संविधान का कौन सा जो है भाग नगर पालिका से संबंधित है? तो दोस्तों संविधान का भाग नौ का ए जो है वो नगर पालिका से संबंधित है। अगला प्रश्न दोस्तों, पंचायती राज का वर्णन किसमें है? पंचायती राज का वर्णन भाग नौ में है। अगला प्रश्न है, संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन किसमें है दोस्तों? संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन भाग आठ में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची संबंधित है। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची संबंधित है दोस्तों किससे? दल बदल कानून से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो दोस्तों तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। अगला प्रश्न है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी दोस्तों? बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों दसवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची और बारहवीं अनुसूची को याद करने का एक हमने ट्रिक बनाया है, दाल पीती नगर। तो दोस्तों दाल से हो जाता है दल बदल कानून हो जाता है, पीती से हो जाता है पंचायती राज हो जाता है, नगर से क्या हो जाएगा? नगर पालिका हो जाएगा। तो दोस्तों दल बदल जो अधिनियम है उसका उल्लेख दसवीं अनुसूची में है और पंचायती राज का उल्लेख ग्यारहवीं अनुसूची में है और नगर पालिका का उल्लेख बारहवीं अनुसूची में है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है, यह बताया गया है किस अनुच्छेद में? तो दोस्तों अनुच्छेद 300 के क में बताया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद संविधान में संशोधन कर सकती है? तो दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संसद जो है संविधान में संशोधन कर सकती है। अगला प्रश्न दोस्तों, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत किया जाता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति शासन का उल्लेख जो है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है। अगला प्रश्न है, वित्तीय आपात की घोषणा जो है किया जाता है दोस्तों अनुच्छेद 360 के तहत। अगला प्रश्न है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केवलादेव घाना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों केवलादेव घाना पक्षी विहार जो है भरतपुर राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न है, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो दोस्तों कान्हा नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर है। अगला प्रश्न है, किस क्षेत्र को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है? तो दोस्तों कृष्णा गोदावरी डेल्टा को जो है भारत का चावल का कटोरा कहते हैं। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या एक सौ इक्कीस दशमलव जीरो आठ करोड़ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे बड़े राज्यों का सही क्रम कौन सा है? तो दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे बड़े राज्य, सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पर दोस्तों महाराष्ट्र आता है और तीसरे नंबर पर बिहार राज्य आता है जनसंख्या के दृष्टि से। अगला प्रश्न है दोस्तों, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे छोटे राज्यों का सही क्रम कौन सा है? तो दोस्तों सबसे छोटा राज्य अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम एवं सिक्किम होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात कितना है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात नौ सौ तिरालीस है। इसका यह मतलब हुआ दोस्तों 1000 पुरुषों पर नौ सौ तिरालीस महिलाएं। अगला प्रश्न है दोस्तों, वंशानुक्रम की इकाई क्या होती है? वंशानुक्रम की इकाई जीन होती है। अगला प्रश्न है, ओरिजिन ऑफ स्पीशीज नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो दोस्तों ओरिजिन ऑफ स्पीशीज जो है वो चार्ल्स डार्विन ने लिखा है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विकास का सिद्धांत किसने दिया है? विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने दिया है। अगला प्रश्न दोस्तों, किस वैज्ञानिक ने द थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन का प्रतिपादन किया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा चार्ल्स डार्विन ने। अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न यहाँ पे गणित से है। सवाल ये कहता है कि यदि ए, बी और सी एक काम को छह दिनों में पूरा कर सकते हैं, यदि ए और बी इस काम को दस दिनों में कर सकते हैं तो सी अकेला उस काम को कितने दिनों में करेगा? तो दोस्तों यहाँ पे दिया है कि तीनों जो है मिलकर छह दिन में काम पूरा करते हैं और ए और बी दोनों मिलकर दस दिन में काम पूरा करते हैं। तो पूछ रहा है कि सी अकेला कितने दिन में काम पूरा करेगा। क्या करेंगे दोस्तों, दोनों का एक दिन का काम निकाल के क्या करेंगे, घटा देंगे। तो तीनों का एक दिन का काम कितना होगा दोस्तों, एक बटा छह होगा, और दोनों का एक दिन का काम कितना होगा, एक बटा दस हो जाएगा। अब दोस्तों दोनों को घटा देंगे तो छः और दस का लघुत्तम तीस हो जाएगा, पाँच माइनस तीस बराबर दो बटा तीस हो जाएगा, एक बटा पंद्रह हो गया। इसका यह मतलब हुआ दोस्तों ये सी का एक दिन का काम है एक बटा पंद्रह। तो दोस्तों सी काम कितने दिन में पूरा करेगा, इसको उल्टा कर देंगे तो सी जो है पंद्रह दिन में काम पूरा करेगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, 20 से 120 के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिन्हें 9 से भाग दिया जा सके? तो क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले क्या करेंगे, 20 में 9 से भाग कर लेते हैं, जितना भागफल आएगा उसको यहाँ लिख लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, 120 में 9 से भाग कर लेंगे, जितना भागफल आएगा यहाँ लिख लेंगे। अब क्या करेंगे, 13 में से दोस्तों 2 को क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो 13 में से 2 घटा देंगे कितना जाएगा, 11। 11 दोस्तों ऐसी संख्या है जो 20 और 120 के बीच हैं और 9 से पूरी तरह से कट जाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न यहाँ पे करंट अफेयर से है, चंद्रयान 3 को कब लॉन्च किया गया था? तो दोस्तों चंद्रयान 3 को 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो दोस्तों चंद्रयान 3 जो है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो दोस्तों चंद्रयान 3 को L V M three M four rocket से लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 के लिए प्रयुक्त रॉकेट इंजन का क्या नाम था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा क्रायोजेनिक इंजन, जिसको दोस्तों सी ई ट्वेंटी भी कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंद्रयान 3 को किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 को इसरो ने लॉन्च किया है। इसरो का पूरा नाम क्या होता है दोस्तों? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होता है। और दोस्तों इसरो की स्थापना कब हुआ था? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? इसरो का मुख्यालय दोस्तों बेंगलुरु कर्नाटक में है। और दोस्तों इसरो के इस समय के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न यहाँ पे देख लेते हैं, पहला चंद्रमा मिशन जो है कब लॉन्च किया गया था दोस्तों? पहला चंद्रमा मिशन जो है 22 अक्टूबर 2008 में लॉन्च किया गया था। और दोस्तों दूसरा चंद्रमा मिशन कब लॉन्च किया गया था? 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया था। और तीसरा चंद्रमा मिशन कब लॉन्च किया गया था? 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 की थीम क्या है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 की जो थीम थी साइंस ऑफ द मून है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चंद्रयान 3 के लैंडर का क्या नाम है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम है विक्रम। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 के रोवर का क्या नाम है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 के रोवर का नाम प्रज्ञान है। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 ने चंद्रमा की सतह पर कब लैंड किया है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 ने चंद्रमा की सतह पर 23 अगस्त 2023 को लैंड किया है, वो भी दोस्तों दक्षिणीय ध्रुव पर लैंड किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंद्रयान 3 मिशन का नेतृत्व किसने किया है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 मिशन का नेतृत्व जो है सी रितु करिधल ने किया है। अगला प्रश्न है, चंद्रयान 3 मिशन के निर्देशक कौन है? तो दोस्तों चंद्रयान 3 मिशन के निदेशक जो है एस कुमार, एस मोहन कुमार हैं। अगला प्रश्न है, चंद्रयान तीन मिशन लॉन्च करने में कुल कितना खर्चा आया है? तो दोस्तों चंद्रयान तीन मिशन लॉन्च करने में कुल 615 करोड़ का खर्चा आया है। अगला प्रश्न है, rocket women of India, rocket women of India के नाम से किसे जाना जाता है? रितु करिधल को। अगला प्रश्न है दोस्तों, रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से के सिवान को जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, moon man of India, moon man of India के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा मरियल स्वामी अन्नादुरई को। मरियल स्वामी अन्नादुरई को मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, चंद्रयान तीन के परियोजना निदेशक कौन है? चंद्रयान तीन के परियोजना निदेशक पी वीर मुथुवेल हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आदित्य एल वन मिशन को 2 सितंबर 2023 को सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया है। और देख लेते हैं दोस्तों, P S L V X L C fifty seven rocket से लॉन्च किया गया। किसको दोस्तों? आदित्य एल वन मिशन को P S L V X L C fifty seven rocket से लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, आदित्य एल वन में दोस्तों एल का क्या मतलब होता है? तो दोस्तों आदित्य एल वन में एल का मतलब होता है लॉन्ग रेंज होता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है बौद्ध महासभा याद करने की ट्रिक। तो दोस्तों बौद्ध महासभा कहे या बौद्ध संगीत कहे तो इसके आयोजन स्थल को याद करने का ट्रिक है, राज ने वैशाली को पटाकर कुंडलवन लाया। राज से राजगृह हो जाएगा, वैशाली से वैशाली हो जाएगा, पटाकर हो जाएगा दोस्तों पाटलिपुत्र हो जाएगा, कुंडलवन से कुंडलवन हो जाएगा या कश्मीर हो जाएगा। तो पहली बौद्ध संगीत राजगृह में हुई थी, दूसरी वैशाली में हुई थी, तीसरा पाटलिपुत्र में हुआ था, चौथा कुंडलवन या कश्मीर में हुआ था। अगला प्रश्न दोस्तों, बौद्ध संगीत या महासभा किसके शासनकाल में आयोजित हुई थी, इसका ट्रिक देख लेते हैं। आज और कल अशोक कनिष्ठ के घर गए। आज से हो जाए दोस्तों अजातशत्रु हो जाएगा, कल से कालाशोक हो जाएगा, अशोक से अशोक, कनिष्ठ से कनिष्ठ हो जाएगा। तो दोस्तों पहली बौद्ध संगीत जो है किसके शासनकाल में हुआ था? अजातशत्रु के। दूसरी बौद्ध संगीत कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। तीसरी बौद्ध संगीत अशोक के शासनकाल में हुआ था। चौथी बौद्ध संगीत कनिष्ठ के शासनकाल में हुआ था। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, गांधी जी को किसने वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा है? तो दोस्तों गांधी जी को किसने वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा? माउंट बेटन ने कहा था। अगला प्रश्न है, युगांतर पत्रिका के संपादक कौन थे? तो दोस्तों युगांतर पत्रिका के संपादक वारेंद्र कुमार घोष एवं भूपेंद्र नाथ दत्त हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जाति आधारित गणना के आंकड़े जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? बिहार बना। बिहार इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार जाति आधारित गणना के अनुसार राज्य में सर्वाधिक आबादी किस वर्ग की है? तो दोस्तों राज्य की सर्वाधिक आबादी जो है वो अति पिछड़ा वर्ग की है, जिसे दोस्तों ईबीसी कहते हैं। कितना परसेंट है? छत्तीस परसेंट है। और दोस्तों दूसरे नंबर पे आता है पिछड़ा वर्ग, जिसे बीसी या ओबीसी कहते हैं, ये कितना परसेंट है? सत्ताईस दशमलव एक दो परसेंट है। और दोस्तों अनुसूचित जो है जात जो है एससी जात जो है वो उन्नीस दशमलव छः पाँच परसेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार जाति आधारित गणना के अनुसार किस जाति की सबसे जनसंख्या ज़्यादा है बिहार में? दोस्तों यादवों की जो है जनसंख्या जो है बिहार में सबसे ज़्यादा है, कितना परसेंट है? चौदह दशमलव दो छः परसेंट है। और दोस्तों रविदास जात कितनी है? पाँच दशमलव दो परसेंट है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, बिहार जाति आधारित गणना के अनुसार राज्य की आबादी का कितना परसेंट इस्लाम धर्म की आबादी है? तो दोस्तों इस्लाम धर्म जो है बिहार में सत्रह दशमलव सात परसेंट है और हिंदू हिंदू कितने हैं दोस्तों? इक्यासी दशमलव नौ नौ परसेंट हैं। अगला प्रश्न है, बिहार राज्य की कुल आबादी कितनी है? तो दोस्तों तेरह दशमलव जीरो सात करोड़ है, ये इसका सही उत्तर होगा दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में साक्षरता दर जो है इकसठ दशमलव आठ जीरो परसेंट है, जिसमें दोस्तों पुरुष साक्षरता दर कितना है? तिहत्तर दशमलव तीन नौ परसेंट है और महिला साक्षरता दर कितना है? तिरपन दशमलव तीन तीन परसेंट है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इधर कार्बनिक अम्ल दिया है और इधर इनके प्राकृतिक स्रोत दिया हुआ है। तो दोस्तों फार्मिक अम्ल किसमें पाया जाता है? लाल चींटियों में पाया जाता है। साइट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है? खट्टे फलों में पाया जाता है। बेंजोइक अम्ल किसमें पाया जाता है दोस्तों? घास एवं पत्तों में पाया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सॉरेल के वृक्ष में पाया जाता है। एसिटिक अम्ल किसमें पाया जाता है दोस्तों? फलों के रसों में पाया जाता है। टार्टेरिक अम्ल किसमें पाया जाता है दोस्तों? इमली में और अंगूर में जो है टार्टेरिक अम्ल पाया जाता है। लैक्टिक अम्ल दोस्तों किसमें पाया जाता है? दूध में पाया जाता है। ग्लूटेमिक, ग्लूटेमिक अम्ल किसमें पाया जाता है दोस्तों? गेहूं में पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संविधान संशोधन का उल्लेख अनुच्छेद 368 में है और कौन से भाग में है दोस्तों? भाग 20 में है। अगला प्रश्न है, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, दहेज प्रतिबंध विधेयक 1961 में संयुक्त अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में पेश हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, दिए गए चित्र का निरीक्षण करते हुए दो के विपरीत संख्या बताइए। तो दोस्तों यहाँ पे तीन पासा दिया हुआ है, हमसे पूछ रहा है दो के विपरीत कौन सी संख्या आएगी। तो दोस्तों हम इसमें दो ऐसे पासा का चुनाव करेंगे जिसमें जो है दो संख्या उभयनिष्ठ नहीं हो, केवल एक ही संख्या उभयनिष्ठ हो। जैसे जैसा कि देखिएगा दोस्तों, पहला वाला पासा और दूसरा वाला पासा हम देखिएगा, यहाँ भी तीन है और यहाँ भी तीन है, तो इसमें केवल एक ही संख्या उभयनिष्ठ है। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे तीन को घड़ी की दिशा में घुमा देते हैं। तो इस तीन को दोस्तों हम घड़ी की दिशा में ऐसे घुमा देंगे, तो यहाँ लिखेंगे तीन दो छः, तो ये हो जाएगा तीन दो छः। तो जैसे दोस्तों यहाँ पे हमने घुमाया है, ऐसे इस वाले पासों को भी घुमाएंगे, तो तीन पाँच चार, तो यहाँ लिख देंगे तीन पाँच और चार। पूछ रहा है दोस्तों कि दो के अपोजिट कौन होगा, तो दो के अपोजिट पाँच होगा, तो पाँच जो है दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, एक पासे की दो स्थितियां दिखाई गई हैं, तो इसमें से दो के विपरीत की संख्या बताइए। तो दोस्तों इसमें हमसे पूछ रहा है कि दो का विपरीत कौन होगा। तो जैसा कि दोस्तों देखिएगा, इसमें यहाँ भी पाँच है और यहाँ भी पाँच है और यहाँ भी एक है और यहाँ भी एक है, बचा कौन, दो बचा और चार बचा। तो दोस्तों दो का विपरीत कौन हो जाएगा, चार हो जाएगा, और चार का विपरीत दो हो जाएगा। तो चार जो है दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, दिए गए पासों में चार के विपरीत संख्या बताइए। तो दोस्तों इसमें चार के विपरीत हमें संख्या बताना है। तो यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा पहले संख्या उभयनिष्ठ है। तो दोस्तों यहाँ पे तीन यहाँ है और तीन यहाँ है, ये दोनों उभयनिष्ठ हैं। घड़ी की दिशा में घुमा देते हैं, तीन चार छः हो जाएगा। इसको ऐसे लिख लेते हैं दोस्तों, तीन चार छः लिख लिया, तीन चार छः लिख लिया। अब ऐसे भी इसको भी घुमाएंगे, तीन एक दो लिखेंगे, तीन एक दो लिख लिया। पूछ रहा है दोस्तों कि चार के अपोजिट कौन सा अंक है, तो चार के अपोजिट कौन सा अंक होगा दोस्तों, एक होगा। एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पे देखिए दोस्तों ये खुला पासा दिया हुआ है, हमसे पूछ रहा है कि ए का अपोजिट बताइए। तो दोस्तों जब भी खुला पासा आपको मिले तो उसका एक नियम जान लीजिए, जो ये वाला होगा इसका अपोजिट जो है दोस्तों ये डी होगा। ए का अपोजिट कौन होगा, डी होगा। और ई का अपोजिट क्या होगा दोस्तों, सी होगा। और एफ का अपोजिट क्या होगा, बी होगा। ये दोस्तों रूल होता है। तो हमसे पूछ रहा है कि ए का अपोजिट कौन होगा, तो दोस्तों ए का अपोजिट कौन होगा, डी होगा। डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंद्रमा पर स्मॉल जी का मान पृथ्वी के स्मॉल जी के मान का एक बटा छह गुना होने के कारण चंद्रमा पर लोलक घड़ी का आवर्तकाल क्या होता है दोस्तों, बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है, विमानों की ऊंचाई मापने में किसका प्रयोग करते हैं? विमानों की ऊंचाई मापने में अल्टीमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, वायुयान की गति मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? वायुयान की गति मापने वाले यंत्र को टैकोमीटर कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वायुमंडलीय आर्द्रता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? वायुमंडलीय आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, विद्युत शक्ति मापने का यंत्र क्या होता है? विद्युत शक्ति मापने का यंत्र वाट मीटर होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कैलकुलेटर की खोज किसने किया था? कैलकुलेटर की खोज जो है पास्कल ने किया था। अगला प्रश्न है, डॉक्टरी थर्मामीटर की खोज किसने किया है? फ़ारेनहाइट ने किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, रेडियो एक्टिव पदार्थ के सक्रियता की इकाई क्या होती है? क्यूरी होती है। अगला प्रश्न है, किसी चालक की प्रतिरोधकता किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है? तो दोस्तों चालक की जो प्रतिरोधकता होती है ये अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को एक दूसरे के साथ क्रमवार जोड़ा जाता है तो वे क्या होते हैं? श्रेणी क्रम में होते हैं। जब दोस्तों दो या दो से अधिक अगर हम प्रतिरोध को एक साथ क्रमवार जोड़ें, क्रम से जोड़ें, तो वो कौन सा क्रम होता है? श्रेणी क्रम में होता है। और श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध निकालने का सूत्र क्या होता है? आर बराबर R one plus R two plus R three plus dash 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 अनंत तक होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विद्युत धारा को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? विद्युत धारा को मापने के लिए अमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है जो विभवांतर की उपस्थिति का पता लगाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या टेस्ला होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत ने अपने पहले परमाणु उपकरण का परीक्षण कहाँ किया था? पोखरण में किया था दोस्तों। और ये पोखरण कहाँ है दोस्तों? राजस्थान में है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में ओजोन को मापने के लिए अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोफोटोमीटर किसने विकसित किया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रोफेसर जी एम बी डॉब्सन ने जो है विकसित किया था। अगला प्रश्न दोस्तों, अतिचालकता की खोज किसने किया था? अतिचालकता की खोज जॉन बार्डिन ने किया था। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रत्यावर्ती धारा का आविष्कार किसने किया था? प्रत्यावर्ती धारा को दोस्तों एसी भी कहा जाता है। इसका आविष्कार निकोला टेस्ला ने किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, लेजर का पूरा नाम क्या होता है? लेजर का पूरा नाम light amplification by stimulated emission of radiation होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? सापेक्षता का सिद्धांत अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया को विद्युत विघटन कहा जाता है, जिसे दोस्तों इंग्लिश में इलेक्ट्रोलाइसिस भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। पहला समस्थानिक है दोस्तों प्रोटियम, जिसे वन एच वन कहते हैं। दूसरा है ड्यूटेरियम, जिसे वन एच टू कहते हैं। तीसरा है ट्राइट्रियम, जिसे वन एच थ्री कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसका उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है? तो दोस्तों कैंसर के उपचार में कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, एनोडाइजिंग प्रक्रिया में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? एनोडाइजिंग प्रक्रिया में तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, संक्षारण एवं जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर किए जाने वाले विद्युतीय लेपन में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों जिंक धातु का प्रयोग किया जाता है, जिसे जस्ता भी कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब पीएच मान सात से चौदह की ओर बढ़ता है तो यह क्या दर्शाता है? यह दोस्तों OH माइनस आयन की सांद्रता में वृद्धि को दर्शाता है। अगला प्रश्न है, अत्यधिक अम्लीय मिश्रण का पीएच मान कितना होता है? अत्यधिक अम्लीय मिश्रण का पीएच मान शून्य होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? नींबू के रस का पीएच मान दो दशमलव दो होता है। अगला प्रश्न है, किसका उपयोग सामान्यतः सटीक पीएच को मापने के लिए एक संकेतक के रूप में किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यूनिवर्सल इंडिकेटर का प्रयोग। अगला प्रश्न दोस्तों, उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो दोस्तों उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? सर्वाधिक क्षारीय विलयन का पीएच मान चौदह होता है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? शून्य होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के लवणों का पीएच मान कितना होता है? तो दोस्तों प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षार के लवणों का जो पीएच मान होता है वो सात होता है। अगला प्रश्न है, एक विलयन लाल लिटमस को नीले लिटमस में परिवर्तित कर देता है तब उसका पीएच मान कितना होगा दोस्तों? दस होगा, अर्थात सात से क्या होगा? अधिक होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? क्षारीय विलयन का पीएच मान सात से अधिक होता है। अगला प्रश्न है, यदि एक लवण का पीएच मान बारह है तो यह लवण कैसा होगा? तो दोस्तों यह लवण जो है दुर्बल अम्ल होगा लेकिन प्रबल क्षार जैसा होगा। अगला प्रश्न दोस्तों, चूना क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है? तो दोस्तों चूना जो है क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर बनाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, चींटी के काटने से शरीर में प्रवेश करने वाले फार्मिक अम्ल के प्रभाव को बेअसर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बुझा चूना का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है और इसका सूत्र होता है सी ए ओ एच का ट्वाइस होता है। कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है दोस्तों? सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है और इसका सूत्र होता है एन ए ओ एच होता है। अगला, अगला प्रश्न है दोस्तों, बेकिंग सोडा को खाने का सोडा भी कहते हैं और इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट होता है और इसका सूत्र होता है N A H C O three होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, धावन सोडा, धावन सोडा का जो रासायनिक नाम होता है वो सोडियम कार्बोनेट होता है और इसका सूत्र होता है N A two C O three into ten H two होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? तो दोस्तों पोटेशियम को, लिथियम को और सोडियम को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। तो दोस्तों इसको याद करने का एक ट्रिक है, पोलिस, पोस हो जाएगा पोटेशियम, लिस हो जाएगा लिथियम, सस हो जाएगा सोडियम। अगला प्रश्न दोस्तों, क्विक सिल्वर किसे कहा जाता है? क्विक सिल्वर जो है दोस्तों मरकरी को कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, भोजन के बर्तनों पर टीन की परत लगाई जाती है, जिंक की नहीं लगाई जाती है, क्योंकि जिंक जो होता है वो टीन से अधिक अपक्रियाशील होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, मीथेन के जलने पर क्या होता है? मीथेन के जलने पर कार्बन डाइऑक्साइड एवं पानी निकलता है। अगला प्रश्न है, दलदल एवं धान के खेतों से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? मीथेन गैस उत्सर्जित होती है, जिसका सूत्र होता है दोस्तों सी एच फोर होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न गणित से है दोस्तों। तो यहाँ पे ये प्रश्न है कि एक बांस का तीन बटा दस भाग कीचड़ में, तीन बटा पाँच भाग पानी में तथा शेष पाँच मीटर पानी की सतह से ऊपर है, तो बांस की लंबाई बताइए। कैसे निकालेंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले इन दोनों भाग को हम क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं। तो दोस्तों जोड़ने पर कितना आएगा, नौ बटा दस आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं दोस्तों, शेष भाग निकाल लेते हैं। तो शेष भाग निकालने के लिए एक से घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटा दस आ जाएगा। और यही शेष भाग जो है दोस्तों पाँच मीटर के क्या है, बराबर हो जाएगा। तो एक बटा दस बराबर कितना लिखेंगे, पाँच लिखेंगे। एक भाग का मान निकाल लेंगे तो दस बचे पचास मीटर हो जाएगा। तो बांस की लंबाई कितनी होगी दोस्तों, पचास मीटर। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, किसी वस्तु को चार सौ अस्सी रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है, उसे कितने रुपए में बेचा जाए कि तीस परसेंट का लाभ हो। तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, बीस परसेंट हानि पर हम निकाल लेते हैं इसका क्रय मूल्य कितना था। तो दोस्तों क्रय मूल्य निकालने के लिए क्या करेंगे, एस पी बराबर सौ माइनस बीस बटा सौ गुणते सी पी, ये सूत्र लगा देंगे। सी पी का मान निकालेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, छह सौ रुपया आ जाएगा। अब दोस्तों हमें यहाँ पे निकालना है विक्रय मूल्य निकालना है, कितने पे, तीस परसेंट लाभ पर। तो क्या करेंगे, सौ प्लस तीस बटा सौ गुणते क्रय मूल्य छह सौ रख देंगे। सॉल्व करेंगे दोस्तों कितना आएगा, सात सौ अस्सी रुपया आएगा। सात सौ अस्सी रुपये में बेचने पर इसको तीस परसेंट का लाभ हो जाएगा।
अगला सवाल है दोस्तों, चार सौ पचास रुपए की वस्तु को कितने रुपए में बेचा जाए कि दस परसेंट का लाभ हो? कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ हमसे पूछ रहा है सेलिंग प्राइस, तो दोस्तों सूत्र होता है सौ प्लस लाभ परसेंट बटा सौ गुणते सीपी होता है। लाभ परसेंट दिया है दस, तो लिखेंगे सौ प्लस दस बटा सौ गुणते सीपी कितना दिया है दोस्तों चार सौ पचास। हल करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा चार सौ पंचानवे रुपया। तो दोस्तों चार सौ पंचानवे रुपया में बेचने पर इसको दस परसेंट का लाभ हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस प्रकार के कोयले में कार्बन की परसेंटेज मात्रा सबसे ज़्यादा होती है? तो दोस्तों एंथ्रासाइट कोयले में परसेंटेज की मात्रा जो है कार्बन की परसेंटेज मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। और सबसे उत्तम श्रेणी का कोयला कौन सा होता है? एंथ्रासाइट कोयला होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, इधर दिया है दोस्तों कोयला और इधर है कार्बन की मात्रा। एंथ्रासाइट कोयले में दोस्तों अस्सी से पंचानवे परसेंट कार्बन की मात्रा होती है, जबकि बिट्यूमिनस कोयले में पचपन से पैंसठ परसेंट होता है। लिग्नाइट में कार्बन की मात्रा पैंतालीस से पचपन परसेंट होता है और पिट कोयला में चालीस परसेंट से कम कार्बन की मात्रा होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मानव निर्मित रेशा कौन कौन से होते हैं? तो दोस्तों मानव निर्मित रेशा रेयान, नाइलॉन एवं पॉलिस्टर होते हैं। अगला प्रश्न है, पहला मानव निर्मित संश्लेषित रेशा कौन सा है? नाइलॉन है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को एनेलिंग कहा जाता है, जिसे दोस्तों हिंदी में अनिलीकरण भी कहते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, रेशम कीट पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहलाता है। मत्स्य पालन का अध्ययन दोस्तों किसमें किया जाता है? पीसी कल्चर में किया जाता है। मधुमक्खी पालन का अध्ययन किसमें किया जाता है? एपीकल्चर में किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, पक्षी पालन का अध्ययन किसमें किया जाता है? एविकल्चर में किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कंकालों का अध्ययन किसमें किया जाता है? ऑस्टियोलॉजी में किया जाता है। कंकालों का अध्ययन ऑस्टियोलॉजी में किया जाता है। अगला प्रश्न है, शिलालेखों का अध्ययन किसमें किया जाता है? एपिग्राफी में किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मानचित्रों का अध्ययन जो है किसमें किया जाता है? कार्टोग्राफी में किया जाता है। अगला प्रश्न है, सिक्कों का अध्ययन किसमें किया जाता है? न्यूमिस्मेटिक में किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, अंगूर की खेती का अध्ययन किसमें किया जाता है? विटीकल्चर में किया जाता है। जीवन की मूलभूत इकाई क्या कहलाती है? कोशिका कहलाती है। अगला प्रश्न दोस्तों, किस कोशिकांग को कोशिका का मास्टर कहा जाता है? तो दोस्तों नाभिक को जो है कोशिकांग का कोशिका का मास्टर कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सा स्थायी ऊतक एक पौधे को कठोर एवं मजबूत बनाता है? तो दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा स्क्लेरेनकाइमा, जिसे दोस्तों हिंदी में दृढ़ ऊतक भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, पौधों में लचीलापन किस ऊतक के कारण आता है? तो दोस्तों पौधों में लचीलापन जो होता है वो कोलेनकाइमा के कारण आता है। अगला प्रश्न है, आनुवंशिक लक्षणों के जीन समूहों को क्या कहा जाता है? आनुवंशिक लक्षणों के जीन समूहों को जीनोटाइप कहते हैं।
अगला प्रश्न दोस्तों, यदि किसी धन का साधारण ब्याज उस धन का चार बटा पच्चीस भाग हो तथा वर्षों की संख्या वार्षिक ब्याज की दर की संख्या के बराबर हो तो वार्षिक ब्याज की दर कितनी होगी? दोस्तों कैसे लगाएंगे, ध्यान समझिएगा। जब दोस्तों वर्षों की संख्या और वार्षिक ब्याज की दर क्या हो, बराबर हो, तब यहाँ पे दर या वर्ष निकालने के लिए क्या लगाएंगे दोस्तों, सूत्र लगाएंगे करड़ी में ए बटा बी गुणते दस। ए बटा बी क्या है दोस्तों, यहाँ पे चार बटा पच्चीस है। तो दोस्तों दर निकालने के लिए यहाँ सूत्र रखेंगे तो दर बराबर हो जाएगा करड़ी में चार बटा पच्चीस गुणते दस हो जाएगा, चार का वर्गमूल दो आ जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल पाँच आ जाएगा, पाँच एक का पाँच, पाँच दूनी दस हो जाएगा, दो दूनी चार आ जाएगा। तो दर दोस्तों कितना होगा, चार परसेंट। चार परसेंट इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।